दोस्तों, हम खुद को हेल्दी रखने के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। मन ही मन प्रॉमिस करने लगते हैं कि हम आने वाले कुछ दिनों में अपना वजन कम कर लेंगे, अपनी फिटनेस पर ध्यान देंगे, धूम्रपान या फिर शराब छोड़ देंगे और हमेशा हेल्दी डाइट लेंगे। लेकिन वैसा नहीं कर पाते हैं। करियर और परिवार की जिम्मेदारियां, काम का बोझ, वक्त की कमी, रिश्तों के बीच बढ़ती दूरियां, अकेलापन और आज इन स्थितियों का सामना अधिकतर लोग कर रहे हैं। इससे उनके जीवन में स्ट्रेस का लेवल काफी बढ़ गया है और इसका नेगेटिव प्रभाव शारीरिक, मानसिक स्वास्थ्य पर पड़ रहा है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहली चीज, एक्सरसाइज की आदत डालें। इसके अलावा सही डाइट लें। दोस्तों, एक पुरानी कहावत है कि भोजन को ही दवा बना लें। अगर आप हेल्दी डाइट लेंगे तो न केवल बीमारियों से बचे रहेंगे बल्कि हमेशा स्वस्थ और एनर्जेटिक रहेंगे। अपने भोजन में फल, सब्जियों, साबुत अनाज और लिक्विड पदार्थों को उचित मात्रा में शामिल करें। इसके अलावा कई ऐसे खाने की चीजें हैं जिन्हें रात को भिगोकर सुबह खाली पेट खाएंगे तो शरीर को एनर्जी मिलेगी और पेट से जुड़ी कई सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। इतना ही नहीं, इन चीजों का सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी भी मजबूत होगी और आप कई सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। आइए आपको बताते हैं कौन-कौन सी वो पांच चीजें जिन्हें सुबह खाली पेट खाना चाहिए। तो पहली चीज है मुनक्का। मुनक्का हमारे शरीर को एनर्जी से भर देती है, साथ ही हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। इसके अंदर भारी मात्रा में मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन मौजूद होता है। जिनके शरीर में खून की कमी है, एनीमिया की समस्या है, वो दूर होती है। डाइजेशन इससे इंप्रूव होती है, खाया हुआ खाना अच्छे से पचता है, कब्ज, गैस की समस्या दूर होगी, किडनी स्टोन से भी आपको राहत मिलेगा। यही नहीं, ये कैंसर के खतरे को भी कम करती है। तो इसके लिए क्या करना है आपको, सात से आठ मुनक्के को पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह उठते ही खाली पेट पानी पी लेना है। साथ ही मुनक्के को चबा चबा कर खा लेना है। दूसरी चीज है काला चना। काले चने बहुत ही पौष्टिक होते हैं और इसमें फाइबर्स और प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इन्हें खाने से शरीर में ऊर्जा का स्तर सही बना रहता है। शरीर में जिनकी कमजोरी रहती हो वे लोग काले चने का सेवन जरूर करें। साथ ही दोस्तों, यह मोटापे को कंट्रोल करता है, हड्डियों को मजबूत करता है, चेहरे से झुर्रियों को हटाने के साथ साथ त्वचा को स्वस्थ और सुंदर बनाता है, पाचन संबंधी समस्या को यह दूर करता है। काला चना गर्भवती महिलाओं के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। गर्भावस्था के दौरान काले चने का सेवन करने से बच्चे को कई प्रकार के संक्रमण से बचाने में मदद मिलती है। काले चने में अच्छी मात्रा में पोटेशियम और मैग्नीशियम पाया जाता है, जो शरीर को भरपूर एनर्जी देता है। शरीर में थकान नहीं होती, आलसपन को दूर करता है। इसके अलावा यह आपके पेट में गैस, एसिडिटी की समस्या को दूर करता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होती है जो भूख को कम करता है, जिससे आप ज्यादा खाने से बचते हैं और शरीर में चर्बी नहीं बढ़ती, वेट मेंटेन रहता है। तो इसके लिए क्या करें आप, तीन से चार चम्मच काले चने को एक बाउल में भिगो कर रख दें और सुबह चने को अच्छे से चबा चबा कर खा लें और पानी को भी पी लीजिए।
चलिए, अब जानते हैं अगली चीज़ के बारे में। वह है दोस्तों खसखस। खसखस के अंदर विटामिन बी और विटामिन के प्रचुर मात्रा में होता है, जो शरीर की किसी भी तरह की कमज़ोरी को दूर करता है। ये आपके मेटाबॉलिज्म रेट को बढ़ाता है और आपके वज़न को कम करने में भी हेल्प करता है, क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, जिससे आपका पेट भरा भरा सा महसूस होता है, जिससे आप ज़्यादा खाने से बचते हैं। यह स्ट्रेस को कम करता है, बॉडी को रिलैक्स फील करवाता है। इसके अलावा इसको खाने से दिल स्वस्थ रहता है। इसके साथ ही जिनके जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द की समस्या होती हो, कमर में दर्द या फिर शरीर के किसी भी हिस्से में दर्द हो, तो खसखस खाना आज से ही शुरू कर दीजिए। खसखस का सेवन करना बहुत ही आसान है। इसके लिए आप रात को भिगोकर सेवन कर सकते हैं या फिर इसे दूध के साथ उबाल कर ले सकते हैं। भिगोकर सेवन कीजिएगा तो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। एक चम्मच लगभग पाँच ग्राम की मात्रा में खसखस को थोड़े से पानी में रात को भिगो दीजिए और सुबह खाली पेट पानी सहित खसखस को पी लीजिए। इससे आपको इसके पूरे फ़ायदे मिलेंगे। और अगर आप दूध के साथ लेना चाहें तो एक गिलास गुनगुने दूध के अंदर भीगे हुए खसखस के बीजों को डालकर इसे रात को सोने से पहले ले सकते हैं। इसके अलावा बादाम का सेवन कीजिए। बादाम में पोषक तत्व जैसे vitamin E, dietary fibre, omega three fatty acid और प्रोटीन पाया जाता है। इससे मौजूद मैंगनीज हड्डियों में मजबूती लाता है और ब्लड शुगर को नियंत्रित रखता है। ये हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए काफी लाभकारी होते हैं। ये मांसपेशियों और नर्वों को सही ढंग से काम करने में भी मददगार है। ऐसे ही कई वजहों के कारण इसे सुपर फ़ूड कहा जाता है दोस्तों। यदि आप रोज सुबह भीगे हुए बादाम खाएँगे तो आपकी चर्बी तेज़ी से घटेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें मौजूद मोनोसैचुरेटेड फैट आपकी भूख को रोकने और पेट को लंबे समय तक भरे रखने का एहसास दिलाता है, कब्ज से राहत दिलाता है। बादाम का सेवन करने वालों को हार्ट अटैक का खतरा 50 फ़ीसदी तक कम होता है। यदि आप रोज सुबह भीगे हुए बादाम खाएँगे तो इससे आँखों की रोशनी तेज होगी, आपकी स्किन लंबे समय तक जवान रहेगी, बाल झड़ने की समस्या है तो वो भी ठीक हो जानी है। इसके अलावा आपका दिमाग भी तेज होगा। तो बादाम खाइए और हमेशा हेल्दी रहिए। इसके लिए क्या करना आपको, छह से सात बादाम को रात को पानी भिगोने हैं और सुबह छिलके उतारकर बादाम को चबा चबा कर खा लेना है। इसके पानी को आपको फेंक देना है, पीना नहीं है, ध्यान दीजिएगा। अगली चीज है दोस्तों जिससे आप पानी में भिगोकर खा सकते हैं, वह है अलसी। अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। रात को इसे भिगोकर सुबह सेवन करने से बैड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है और ऐसा होने से हार्ट सही से काम करता है। इसे खाने से हार्ट अटैक आने की संभावना भी कम हो जाती है। यह मोटापे को कम करता है, यह हार्मोन्स को मैनेज करता है, हृदय रोग के खतरे को काफी हद तक कम कर देता है। डायबिटीज पेशेंट के लिए भी दोस्तों ये फायदेमंद होता है। शरीर में होने वाला कैसा भी दर्द हो यह आराम दिलाता है। इसके अलावा स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है। स्किन को लंबे समय तक जमा बनाए रखता है और नेचुरल ग्लो लाता है।
बाल आपके झड़ रहे हैं तो अलसी का सेवन कीजिए और साथ में अलसी के जेल को बालों पर अप्लाई कीजिए। जेल बनाने के लिए क्या करना है, आपको दो बड़े चम्मच अलसी के बीजों को रात भर पानी में भिगोकर छोड़ देना है। सुबह पानी सहित अलसी को गर्म करना है, तब तक गर्म करना है जब तक ये जेल के रूप में तब्दील ना हो जाए। लगभग पाँच से सात मिनट धीमी आंच में गर्म करने के बाद आपको गैस को बंद कर देना है और इस जेल को स्टोर कर लेना है और रोजाना इस जेल को अपने बालों पर अप्लाई करना है। इससे बेहद फायदा मिलता है। इसके अलावा अलसी के बीजों का सेवन करने के लिए आप एक से दो चम्मच बीजों को रात को पानी में भिगो दीजिए और सुबह भीगे हुए अलसी को थोड़े से मिश्री के साथ चबा चबा कर खा लीजिए। इससे आपको बताया गया सारे फायदे मिलेंगे। आप चाहें तो इन सभी चीजों को एक साथ भिगोकर सुबह सेवन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको मात्रा का ध्यान देना होगा। शुरुआत में आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इन्हें भिगोइएगा और खाना शुरू कीजिए। इसे खा रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको एक्सरसाइज जरूर कर लेना है, फिजिकल एक्टिविटी जरूर रखना है। इस तरह से इनका डाइजेशन अच्छे से होगा और आपके शरीर को इसके पूरे फायदे मिलेंगे। लगातार कम से कम पंद्रह दिनों तक इसे जरूर लीजिएगा और आप चाहें तो इसे जिंदगी भर फॉलो कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता। आज इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।